इस वीडियो में CRO और function generator से लिसाजस figure generate करना सिखेंगे लिसाजस figure में horizontal और vertical तेंजेंसी count करेंगे और formula में value बैठाकर frequency calculate करेंगे तो आए वीडियो को start करेंगे अब हम लोग लिसाजस figure generate करना सिखते हैं तो सबसे पहले connection देखेंगे तो हम लोग दो function generator यूज़ किये हैं एक on non frequency के लिए होगा और एक non frequency के लिए होगा और यह हम लोगा setup है यहाँ पर हम लोगा और non frequency को हम लोग y channel या vertical channel पर यूज़ करेंगे supply देंगे और non frequency को x channel या horizontal channel पर input देंगे और यह हम लोगा non frequency है और यहाँ से हम लोग on non frequency को vary करेंगे और यह हम लोग का zero है से यारो को हम लोग यहां पर y channel है और यह एक्स चनल है तो y channel पर हम लोग on non frequency इस पंसर जनेरेटर को कनेट किये हैं और यह हम लोगा non frequency है तो इसको x channel यहां पर connect किये हैं अब हम लोग см साजर्स जेनरेट करने के लिए एक्स वाइब स्यारों में बटन है इसको आम लोग प्रेस करेंगे तो यह प्रेस करना ज़रूरी है बागती सारे बटन्स यह ओपेन रहेंगे अब हम लोग नॉन फ्रिक्वेंसी को 2.02 किलो हर्स पे सेट किये हैं अब हम लोग और नॉन फ्रिक्वेंसी को दिरे दिरे इसको वेरी करेंगे और एक पेटन जेनरेट होगा उसको हम लोग मेजर करेंगे तो दो कि यह हम लोगा एक पेटन जेनरेट हुआ इसमें हम लोग होरीजन टेंजन सीज और वर्टिकल टेंजन सीज निकाल लेंगे तो यहां पे अभी वर्टिकल टेंजन सीज है तो वर्टिकल टेंजन सीज है तो वर्टिकल टेंजन सीज है वन एक ही पॉइंट पर अगर हम लोग एक एस्टेट लाइन इस तर ड्रोग करते हैं एक ही जगा टच करेगा तो बर्टिकल होगा वन और होरीजन्टली लोगा टू है कि यह इस तरह से फिकर होगा होरीजन्टली दो पॉइंट है यह होरीजन्टल टेंजन्टी को दो जगा टच करा है वन तू अब वर्टिकली हम लोगा एक हो रहा है तो एच इकोल टू हो गया तू अब भी इकोल टू हो गया वन तो यह हम लोगा फ्रेक्शन है तो यहाँ पे फ्रेक्शन एफ भी इकोल टू फ्रेक्शन इन्टू एज तो number of horizontal tangency divided by number of vertical tangency तो horizontal को हम लोग उपर रखेंगे तो अभी FB equal to horizontal tangency जोगा 2 और vertically 1 into FH तो FH हम लोगा non-frequency है non-frequency अभी हम लोगा 2.02 kHz है तो non-frequency हो जाएगा 2.02 into 2 4.04 kHz तो देखिए यहाँ पर यह हम लोगा non-frequency है 4.04 kHz तो इस तरह से हम लोग frequency को निकालते हैं तो यह किकर हम लोग draw कर लेंगे अब आईए हम लोग frequency को change करते हैं हम लोगा non-frequency 2.02 रहेगा और non-frequency को vary करेंगे तो यह हम लोगा rx pattern generate हुआ इसमें हम लोगा horizontal tangencies 1, 2, 3 और vertically हम लोगा एक point पे touch करेगा तो h equal to हो गया 3 और b equal to हो गया 1 तो इस तरह से हम लोग इसको दखेंगे horizontally हो गया 3 3 tangency 1, 2, 3 और vertically एक यह point पे touch करेगा तो fb on non-frequency equal to 3 by 1 into fs non-frequency non-frequency हम लोगा 2.02 है तो हम लोग 3 into 2.02 multiply करेंगे हम लोगा 6.06 तो लगबार हम लोगा 6.06 kHz frequency आ रहा है तो इस तरह से हम लोग lisa just figure से frequency calculate करते हैं वीडियो अगर interesting लगा तो like, share और subscribe कर दे जाएगा thank you जाएगा